The mysteries of the ancient India. अगर मैं आपसे कहूँ कि विष्णुगुप्त कौटिल्य Chanakya हो कारण से इसके कारण सिकंदर की मृत्यु हुई थी, तो आप क्या आप सोचेंगे ऐसा कैसे हो सकता है, और क्यों हम जो है राजा पोरस और सिकंदर के युद्ध को इतना महत्व देते हैं, जबकि उस युद्ध का कोई मतलब ही नहीं था, क्योंकि भारत में इतने बड़े बड़े साम्राज्य थे जो कि सिकंदर की सेना को ऐसे ही मसल के रख सकते थे, लेकिन हम उसी युद्ध को क्यों महत्व देते हैं, जबकि वो हारा गया हो या जीता गया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता हमारे इतिहास में। तो आइए इन सब चीज़ों के बारे में चर्चा करते हैं। इसके लिए हमें जो है इतिहास में दो हज़ार साल पीछे जाना पड़ेगा। बात है तीन सौ तेईस ईसा पूर्व की, जब सिकंदर की मृत्यु होती है, लेकिन हमें उससे पहले जाना पड़ेगा जब सिकंदर का भारत पे आक्रमण होने वाला था, होने वाला था, हुआ नहीं था। तब धनानंद के दरबार में जाते हैं, मगध साम्राज्य के नंद वंश का जो धनानंद जो शासक था उसके दरबार में विष्णुगुप्त कौटिल्य Chanakya जाते हैं और कहते हैं कि विदेशी आक्रांताओं का भारत पर आक्रमण होने वाला है, वो जो है यहाँ हमें आक्रमण करते हैं, हमारे जो है संस्कृति को सभ्यता को नष्ट कर देंगे, इसके लिए हमें तैयार रहना होगा और हम सभी मिलकर एक साथ जो है उसका सामना करके उन्हें जो है हरा सकते हैं। तब धनानंद जो है अपमानित करते हुए विष्णुगुप्त कौटिल्य Chanakya को अपने दरबार से जो है अपमानित करते हुए निकाल देते हैं। तब Chanakya जो है प्रण लेते हैं कि मैं अपनी शिखा को नहीं काटूंगा और इस प्रतिज्ञा स्वरूप वो कहते हैं कि नंद वंश को जो है मैं उखाड़ के फेंक दूंगा। अब तब आचार्य Chanakya जो है भारतवर्ष के अखंड भारत बनाने के लिए उसके लिए सुयोग्य शासक के खोज में निकल पड़ते हैं। तब उन्हें विलक्षण बालक मिलता है जो कि आगे चलकर तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में जो है अखंड भारत का सबसे प्रथम सम्राट बनता है, जो कि थे चंद्रगुप्त मौर्य। तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य जो है अखंड भारत के सम्राट बनते हैं आचार्य Chanakya की सहायता से और उनकी राजनीति और कूटनीति से। लेकिन इससे पहले तीन सौ तेईस ईसा पूर्व अर्थात एक वर्ष पहले जो है सिकंदर की मृत्यु हो जाती है। हाँ, लेकिन अब हमने एक बात तो छोड़ ही दिया, क्या कि झेलम का युद्ध, जो कि प्रसिद्ध झेलम का युद्ध हुआ था, जब सिकंदर जो है भारत पर आक्रमण करता है, वो जो है सिंधु नदी पार करके भारत में आता है। फिर झेलम के युद्ध में जो है राजा पुरु से अर्थात राजा पोरस से सिकंदर का युद्ध होता है। इस युद्ध के बहुत ज़्यादा इतिहासकारों ने वर्णन किया है, जो कि जो विदेशी इतिहासकार उन्होंने वर्णन किया है, क्योंकि आप देखेंगे तो यूनानी इतिहासकारों के बाद इतिहासकारों के जो पुस्तक है उसमें ही आप केवल देखने को मिलेगा सिकंदर और पोरस के युद्ध का, जबकि भारतीय इतिहासकारों ने इसके बारे में कुछ नहीं लिखा है। अर्थात सिकंदर का महत्व भारतीय इतिहासकारों के नज़रों में कुछ भी नहीं था, मतलब आप सोचिए, और इस युद्ध को हम इतना महत्व देते हैं। चलिए बात आती है कि राजा पोरस जीते थे या फिर सिकंदर जीता था, तो ठीक है, इसमें अगर आप कुछ लोग मानते हैं कि राजा पोरस जीते थे, कुछ लोग मानते हैं सिकंदर जीते थे। मेरे ओपिनियन का कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं किसी को भी जीत जीतते हुए दिखा दूँ, लेकिन इससे फ़र्क क्या पड़ता है। आप ये बताइए, अगर सिकंदर जीता था उसने भारत में जो है आगे चढ़ाई क्यों नहीं की? क्योंकि विशाल गजवाहकों की सेना ने सिकंदर की सेना को जो इतनी तरह से रौंद दिया था कि उसकी सेना बचते बचाते हुए बची थी। और अगर सिकंदर जीत भी गया होगा, चलिए मान लेते जीत भी गया होगा, तो आगे इतना विशाल मगध साम्राज्य था जिसके जो है सेना के सामने जो है सिकंदर की सेना तो एक मच्छर के समान भी नहीं थी। इसीलिए जो है वो सिकंदर वापस लौट जाता है, भले वो हारा हो भले वो जीता हो राजा पोरस से, लेकिन इस प्रकार से सिकंदर को भारतवर्ष से हार मानते हुए वापस जाना पड़ा था। और आगे चलते हैं तो विष्णुगुप्त कौटिल्य Chanakya व्यक्ति है जिन्होंने जो है प्रथम बार जो है विदेशी संबंधों को जो है आगे बढ़ाया था, अर्थशास्त्र को आगे बढ़ाया था, और सबसे बड़ी बात की उन्होंने सबसे प्रथम बार विश्व कन्याओं की जो है एक सेना तैयार की थी। आप सोच सकते हैं विश्व कन्याओं की सेना, जिसमें जो है वो अपने किसी भी शत्रु को जो है विष दे के जो उनकी हत्या कर सकते थे, उन्हें लुभा के, उन्हें लालच ला के। तो आप सोच सकते हैं इस प्रकार से विष्णुगुप्त कौटिल्य चाणक्य के पास इस प्रकार के विष थे जो कि आपको भोजन में मिला के दे दिया जाएगा, जो कि एक हफ्ते बाद असर करता था, कुछ जो महीने बाद असर करता था, कुछ जो तुरंत असर करता था। तो सोचिए विष्णुगुप्त कौटिल्य चाणक्य और भारतवर्ष की जो आयुर्वेदिक जो पद्धति वो कितनी श्रेष्ठ रही होगी। और यही कारण माना जाता है कि जब सिकंदर वापस लौट रहा था तब उसकी मृत्यु हो जाती है रास्ते में ही। और इसके पीछे कारण ये माना जाता है कि विष्णुगुप्त कौटिल्य चाणक्य के द्वारा जो है उसे किसी प्रकार से जहर दिया गया था, जिसके कारण से जो है हफ्ते दो हफ्ते के अंतर्गत में जो है सिकंदर जो है बीमार हो जाता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये कहीं ना कहीं आचार्य चाणक्य को जोड़ के देखा जाता है सिकंदर की मृत्यु के कारण। 323 ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु हो जाती है वापस लौटते हुए, और वहीं 322 ईसा पूर्व में एक, एक वर्ष के बाद जो है अखंड भारत के चक्रवर्ती सम्राट बनते हैं चंद्रगुप्त मौर्य। जब हम आचार्य चाणक्य के और चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ते हैं तब हम सिकंदर को नहीं पढ़ते, जबकि एक दो वर्ष के आसपास ही दोनों का जो है घटनाक्रम हुआ है। और जब हम सिकंदर और पोरस के बारे में पढ़ते हैं तब हम आचार्य चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य को छोड़ते, जबकि इनकी स्टोरी जो है, इनकी जो कहानी है, इनका इतिहास जो है आस ही पास हो, एक दूसरे से ले, लेना देना इनके इतिहास का है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ इनके इतिहास है। जबकि हम इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, हमें जो इतिहास में पुस्तक में पढ़ाया जाता है तो दोनों इतिहास को अलग अलग पढ़ाया जाता है, जबकि दोनों के इतिहास एक साथ ही जुड़ा हुआ है। सिकंदर की सेना में कई बार चंद्रगुप्त मौर्य का प्रवेश होता है, उसकी सेना का वो जो है मुआयना करते हैं, उसके सेना के बारे में वो जानकारी प्राप्त करते हैं कि किस प्रकार सेना उसका मजबूत है। इसीलिए तो सेल्यूकस निकेटर जो कि सिकंदर का जो है उत्तराधिकारी होता है, बाद में वो जो आक्रमण करता है तब चंद्रगुप्त मौर्य उसे बिल्कुल बुरी तरह से पराजित कर देते हैं। और यही जो है विदेश नीति के तहत जो आचार्य चाणक्य ने पहली बार जो वैदेशिक संबंध बनाने के लिए सेल्यूकस निकेटर की पुत्री हेलेना का विवाह जो चंद्रगुप्त मौर्य से करने की सलाह दी थी। कई लोग इसको मानते हैं, कई लोग नहीं मानते। लेकिन आप अगर बात करें मेगस्थनीज की लिखी हुई बुक इंडिका की, जो कि सबसे प्राचीन ऐतिहासिक स्रोत माना जाता है यूनानी इतिहासकारों की तरफ से, तो उसको जो है उसमें इस प्रकार के कई सारी चीज़ों का वर्णन मिलता है। और भारतीय इतिहास के और भारतीय समाज के जो है किस प्रकार से उस वर्णों की व्यवस्था होती थी, उस सब चीज़ का जो है वर्णन इंडिका में आपको देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से विष्णुगुप्त कौटिल्य चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य का जो इतिहास की जो कहानी थी वो जो है किस प्रकार से सिकंदर से जोड़ती है और किस प्रकार सिकंदर के मृत्यु के कारण आचार्य चाणक्य को भी माना जाता है, ऐसा आप, आप जान चुके हैं। तो इस प्रकार से जो है इतिहास के कई सारे रहस्य हैं जो कि आज भी हमसे छुपे हुए हैं कि राजा पोरस और सिकंदर के युद्ध के बारे में भारतीय इतिहासकारों ने आखिर क्यों नहीं लिखा। आप, आपके इसके बारे में क्या मत है? उन्होंने क्या इसको महत्व नहीं दिया या फिर वो जो है इस सब चीज़ों को जो है उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया करते थे? तो आप इसके बारे में जरूर बताइएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय श्री राम, हर हर महादेव।